Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करें जम्मू एंड कश्मीर जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन है, Jkbose जिसे बोला जाता है, उसकी तरफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट, काफ़ी बड़े जो इंपॉर्टेंट अपडेट कॉन्टीन्यूसली मैनर पे निकाले जा रहे हैं by the jkbose official द्वारा, रिजल्ट को लेके, एडमिशन्स को लेके और माइग्रेशंस को लेके, जो स्टूडेंट्स एक स्कूल से दूसरे स्कूल में करते हैं, एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड में करते हैं, उन सब को लेके, और जो टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट को लेके, जो हार्ड आपकी हार्ड जोन से और सॉफ्ट जोन के रिजल्ट को लेके, जो भी इसके इंपॉर्टेंट ऑफिशियल अपडेट है उसे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Let's start this important video part. तो जी आ जाएगा फ्रेंड्स आपका सबसे पहले जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ का। अगर आपको माइग्रेशन करनी है एक डिवीज़न से दूसरे डिवीज़न में, या एक स्कूल से दूसरे स्कूल में, या एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड में, तो ये सब अगर आप jkbose के स्टूडेंट हो, आपको jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट से ही ये होगा। अब ऑनलाइन सबमिशन है जो inter school migration and eligibility for the academic session जो 2023-24 रखा गया UT of Jammu and Kashmir and UT of Ladakh के लिए, जहाँ पे क्या बात करी जा रही है online inter school migration within a district, district to district and division to division जो आपकी माइग्रेशन होगी, जो आपको सेकेंडरी लेवल और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी आपकी रहेगी एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड में, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको सबमिशन करना पड़ेगा माइग्रेशन फॉर्म जो रहेगा school to school same district में, या डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट या division to division tenth class के लिए। इसके लिए आपकी नॉर्मल फीस 390 रहेगी। अगर आप इसको 17 जुलाई तक फिल नहीं कर पाते हो तो आपको इसके लिए लेट फी फिल करनी पड़ेगी। और अगर आपको माइग्रेशन फॉर्म फिल करना है ऑन रोल एलिजिबल कैंडिडेट जो अभी पढ़ रहे हैं, तो उनकी भी लास्ट डेट 19 जुलाई तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो अगर आपकी कैटेगरी सेकेंड है, जो आपको क्या करना है eligibility from through online mode, online mode से क्लास टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ को माइग्रेट करना है फ्रॉम अदर रिकॉग्नाइज बोर्ड से, जहाँ आप किसी और बोर्ड से जब jkbose में आ रहे हो, इसके लिए आपको 1220 जो नॉर्मल फीस और 610 आपको जो एलिजिबिलिटी फीस देनी पड़ेगी रजिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और ये आपका रहेगा जो jkbose का ऑफिशियल अपडेट था। और उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट बात करें आपका jkbose का, jkbose के जो रीवैल्यूएशन रिजल्ट है क्लास ट्वेल्थ, टेंथ और टेंथ के जो आपके स्पेशल एग्जामिनेशन हुए थे उनका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिए गए हैं बाय the jkbose officials. अब बात करें क्लास टेंथ के रिजल्ट को लेके, ट्वेल्थ के रिजल्ट को लेके, जो पहले बात की गई थी Jkbose ऑफिशियल द्वारा, जो न्यूज़ अपडेट में टॉप सोर्सेज अपडेट थे, उन्होंने क्या बात करी थी, जो 15 मिड वीक ऑफ मई तक क्लास टेंथ का रिजल्ट आ जाएगा। बट उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट में बात की कि रिजल्ट विद इन ए मंथ आ जाएगा, जो फर्स्ट वीक ऑफ मई में बात की गई थी, जिसमें बोला जा रहा था कि जो हार्ड जोन्स है उनके एग्जाम ख़त्म होते ही उनकी चेकिंग कॉन्टीन्यूसली साथ साथ है और सॉफ्ट जोन का भी रिजल्ट उन्हीं के साथ निकाला जाएगा और सॉफ्ट जोन की चेकिंग है जो वो पूरी ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। तो उन सब स्टेटमेंटों को देखते हुए जो एक प्रेडिक्शन या एक अपडेट रिजल्ट को लेके बात करें क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के फर्स्ट वीक ऑफ जून को लेके टेंटेटिवली बात की जा सकती है। फर्स्ट वीक ऑफ जून में आपका रिजल्ट है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का निकाल दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए।